सब्सक्राइब करें हमारा चैनल study test today और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। और आज पढ़ेंगे vitamin, vitamin के रासायनिक नाम और vitamin से होने कमी से होने वाले रोग। तो सबको डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो हमारे चैनल में आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, क्योंकि अच्छी अच्छी वीडियो हमेशा लेके आता रहता हूं। और हमारे चैनल में आप रेगुलर बने रहें, क्योंकि मैं Chapter wise साइंस चल रहा है, तो आप test भी लगा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में Link है, वहाँ पे आप अपना प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। प्रैक्टिस लगाएंगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो हम लोग समझेंगे विटामिन्स के बारे में। तो विटामिन्स के बारे में समझेंगे और इसका रासायनिक नाम देखेंगे, इसके कमी से होने वाले रोग भी देखेंगे। तो vitamin के बारे पहले विटामिन्स को समझेंगे। तो विटामिन्स होती क्या है? तो विटामिन्स से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है, पहला काम से। और सूर्य की किरणें में vitamin d पाया जाता है। तो ध्यान से सबको समझते चलिए आप लोग। और हमारा शरीर जो होता है vitamin d और के का संश्लेषण कर सकता है। हमारा शरीर vitamin d और के का संश्लेषण कर सकता है। और विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है उसमें कोबाल्ट पाया जाता है, उसमें कोबाल्ट, vitamin बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। तो इसको तो अच्छे से ध्यान से देख लीजिए, याद भी कर लीजिए। और vitamin b सी जो होता है इसको तो अक्सर एग्जाम में यहाँ से question एक दो नंबर तो मिल जाएंगे। तो vitamin b सी जो होता है वो जल में घुलनशील होता है। vitamin b सी जो होता है वो जल में घुलनशील होता है। अब vitamin a डी के जो होता है वो वसा में घुलनशील होता है। तो ध्यान से दोनों को समझ लीजिए, कौन वसा में घुलनशील है और कौन जल में घुलनशील है। तो जल में घुलनशील vitamin b सी और वसा में घुलनशील ए डी ई के, तो वसा में घुलनशील होते हैं। तो सबको अच्छे से देखते चलिए और याद हो जाएगा। बस वीडियो को ध्यान से आप लोग देखिए, ऑटोमेटिक आपको दिमाग में सब सेट हो जाएगा। और इसका जो प्रैक्टिस सेट है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी।
तो अब हम लोग समझेंगे विटामिन्स के बारे में और विटामिन्स का रासायनिक नाम भी देखेंगे और उसके कमी से होने वाले जो रोग हैं वो भी देखेंगे। और जितने भी सब इम्पोर्टेंट हैं और सबको आप लोग याद करते चलिएगा। तो यहाँ पे विटामिन्स हो जाएगा और यहाँ पे रासायनिक नाम और यहाँ पे विटामिन से कमी हो, कमी से होने वाले रोग हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे vitamin a के बारे में। तो vitamin a का जो रासायनिक नाम है वो रेटिनॉल है। और vitamin a की कमी से जो होने वाले रोग होते हैं, रतौंधी, संक्रमण का खतरा होता है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो इस समय QUESTION बन रहे हैं एग्जाम में, वो vitamin a की कमी से जीरोप्थैल्मिया रोग होता है। तो इसको ध्यान से आप लोग समझ लीजिएगा। अब देखेंगे vitamin c के बारे में। अब vitamin b का भी गैप किए हैं, उसको लास्ट में सबका जो जितने भी टाइप हैं, vitamin A B, vitamin B का बी वन बी टू सबका देखेंगे, तो लास्ट में देखेंगे। तो vitamin c पढ़ेंगे। तो vitamin c का जो रासायनिक नाम होता है वो एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। और इसके कमी से जो होने वाले रोग होते हैं स्कर्वी, इसको तो आसानी से याद कर सकते हैं। vitamin c का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल और इसके कमी से होने वाले स्कर्वी और मसूड़े का फूलना होता है। तो अच्छे से देख लीजिएगा आप। आप इस, इसमें आप अपने हिसाब से ट्रिक भी बना सकते हैं। ट्रिक बनाएंगे आप अपने हिसाब से तो अच्छा ज़्यादा दिन तक याद रहेगा और समझ लेंगे। एक बार समझ लेंगे तो भूलेगा नहीं। तो आप समझने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। और अब हम लोग देखेंगे vitamin d के बारे में। तो vitamin d का जो रासायनिक नाम होता है वो कैल्सीफेरॉल होता है। vitamin d का जो रासायनिक नाम होता है वो कैल्सीफेरॉल होता है। और इसके कमी से, vitamin d की कमी से जो रोग होता है रिकेट्स होता है, जो बच्चों में होता है। तो ध्यान से इसको समझ लीजिएगा। vitamin d के कमी से जो रोग होता है वो रिकेट्स होता है, जो छोटे-छोटे बच्चों में होते हैं। अब देखेंगे vitamin ई के बारे में। तो vitamin ई के बारे में समझेंगे। तो vitamin ई का जो रासायनिक नाम होता है वो टोकोफेरॉल होता है। vitamin ई का जो रासायनिक नाम होता है वो टोकोफेरॉल होता है। इसमें जो vitamin ई के कमी से जो रोग होता है, जनन शक्ति का कम होना, जैसे प्रायः महिलाओं और पुरुषों में जनन शक्ति कम हो जाता है तो vitamin ई की कमी हो जाती है। तो आप अच्छे से सबको समझ लीजिए, इसका कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। कॉन्सेप्ट समझ लेंगे तो आपको दिमाग से जल्दी दिमाग में सेट हो जाएगा। तो वीडियो को एक बार दो बार ज़रूर देख लीजिएगा ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। आप समझेंगे vitamin k के बारे में। तो vitamin k का जो रासायनिक नाम होता है वो फिनोक्विनोन होता है। vitamin k का रासायनिक नाम फिनोक्विनोन होता है। और vitamin k की कमी से जो रोग होते हैं, रक्त का थक्का नहीं बनता है। vitamin k की कमी से रक्त का थक्का नहीं बनता है। तो एक बार अच्छे से समझ लीजिए। और विटामिन बी वन पढ़ेंगे, vitamin b पढ़ेंगे। तो vitamin b का जो रासायनिक नाम है वो थायमीन होता है। ये तो सिंपल है, पढ़े होंगे। और vitamin b की कमी से जो रोग होता है वो वेरी वेरी होता है। तो आप इसमें सभी में आप कोई भी ट्रिक फिट कर सकते हैं जिसके आसानी से आप दिमाग में सेट हो जाए। और आप समझेंगे विटामिन टू के बारे में। देखिए एग्जाम में अब question vitamin b वाला जो पार्ट होते हैं वहाँ से question ज़्यादा बन रहे हैं, बनने का चांस वहाँ से ज़्यादा रहता है। तो vitamin वाला अगर देख लेंगे अच्छे से तो एक नंबर दो नंबर आपका फिक्स हो जाएगा। तो विटामिन बी टू का जो रासायनिक नाम होता है वो राइबोफ्लेविन होता है। विटामिन बी टू का जो रासायनिक नाम होता है राइबोफ्लेविन होता है। और vitamin बी टू की कमी से जो होने वाला रोग होता है त्वचा का फटना होता है और आँखों का लाल होना होता है और जिह्वा का फटना होता है। मतलब ये सब इम्पॉर्टेंट हैं। और अब पढ़ेंगे विटामिन बी थ्री के बारे में। तो विटामिन बी थ्री का जो रासायनिक नाम है पैंटोथेनिक अम्ल होता है। विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम पैंटोथेनिक अम्ल होता है। और इसके कमी से जो होने वाला रोग होता है बाल सफ़ेद होना। विटामिन बी थ्री की कमी से जो होने वाला रोग होता है, विटामिन बी थ्री से जो होने वाला रोग होता है बाल सफ़ेद हो जाता है। और कभी-कभी देखिए कंफ्यूज वहाँ पे हो जाते हैं लोग, कुछ लोग, कि विटामिन बी थ्री का जो रासायनिक नाम होता है कभी पैंटोथेनिक अम्ल देता है और कभी नियासिन देता है। तो दोनों को समझ लीजिएगा, विटामिन बी थ्री का नियासिन भी होता है और पैंटोथेनिक अम्ल भी होता है। और आप समझेंगे विटामिन बी सेवन के बारे में। तो विटामिन बी सेवन के बारे में अच्छी तरह से समझेंगे। तो विटामिन बी सेवन का जो रासायनिक नाम होता है वो बायोटीन होता है। इम्पॉर्टेंट ये भी है। विटामिन बी सेवन का जो रासायनिक नाम होता है वो बायोटीन होता है।
और विटामिन बी सेवन की कमी से जो होने वाला रोग होता है बालों का गिरना होता है, मतलब बाल झड़ जाते हैं। अभी विटामिन बी थ्री के बारे में पढ़े, बालों का सफ़ेद होना, मतलब बाल पक जाते हैं जिसको बोलते हैं, तो बालों का सफ़ेद होना विटामिन बी थ्री था। और विटामिन बी सेवन है बालों का गिरना, बालों का झड़ना होता है। अब पढ़ेंगे विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में। तो विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम होता है वो साइनोकोबालामिन होता है। विटामिन बी ट्वेल्व का जो रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन होता है। और इसके कमी से जो हो, होने वाला रोग होता है वो एनीमिया रोग होता है। तो अच्छे से एक बार दो बार वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, एक बार और रिपीट कर दे रहे हैं आप लोगों को। तो vitamin a का जो रासायनिक नाम है रेटिनॉल है और इसके कमी से जो होने वाला रोग रतौंधी, संक्रमणों का खतरा और जीरोथैल्मिया होता है। और vitamin c का जो रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल होता है और इसके कमी से स्कर्वी, मसूड़े का फूलना होता है। और vitamin d का जो रासायनिक नाम है वो कैल्सीफेरॉल होता है और इसके कमी से जो होने वाला रोग होते हैं वो रिकेट्स होता है, जो प्रायः बच-, छोटे बच्चों में होते हैं। और vitamin ई का जो रासायनिक नाम है टोकोफेरॉल, इसमें जनन शक्ति का कम हो जाना हो जाता है vitamin ई की कमी से। आप समझेंगे vitamin k, तो vitamin k का रासायनिक नाम होता है फिनोक्विनोन होता है और इसके कमी से जो रोग होता है रक्त का थक्का न बनना होता है। और vitamin b के बारे में देखेंगे तो इसका रासायनिक नाम थायमीन होता है और इसके कमी से जो होता है रोग बेरी बेरी होता है। और विटामिन बी टू का जो रासायनिक नाम है वो राइबोफ्लेविन होता है और इसका त्वचा का फटना, आंखों का लाल होना, जिह्वा का फटना, ये सब उसके विटामिन बी टू के कमी से होने वाले रोग होते हैं। अब विटामिन बी थ्री देखेंगे, इसका जो रासायनिक नाम होता है पैंटोथेनिक अम्ल होता है और कभी इसका नियासिन भी देता है, तो दोनों को ध्यान से रख लीजिएगा। विटामिन बी थ्री नियासिन भी होता है और इसके कमी से जो होने वाला रोग होता है बाल सफ़ेद हो जाता है। अब देखेंगे विटामिन बी सेवन के बारे में, तो इसका रासायनिक नाम बायोटीन होता है और इसके कमी से जो रोग होता है बालों का गिरना होता है। और विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में देखेंगे तो इसका रासायनिक नाम जो है साइनोकोबालामिन होता है और इसके कमी से जो रोग होता है एनीमिया रोग होता है। तो हमारा उम्मीद है सबको आप समझ गए होंगे। तो हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।